Hello friends, welcome to Indian GS. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं झारखंड का भूगोल से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बन सकते हैं उन सभी प्रश्नों को आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और यह वीडियो झारखंड के 5000 मोस्ट VVI क्वेश्चन आंसर का अगला पार्ट है, जो कि Part-9 है। और जो लोग पिछले वीडियोस नहीं देख चुके हैं Part 1 से लेकर Part 8 तक, वो देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो सीरीज है, ये इससे jpsc, jssc जितने भी झारखंड के एग्जाम हैं उन सभी एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं झारखंड का भूगोल, that means geography of Jharkhand. पहला क्वेश्चन क्या है, आपदा प्रबंधन अधिनियम कानून किस वर्ष बना था? तो इसका आंसर क्या होगा, 2005 में आपदा प्रबंधन अधिनियम कानून बनाया गया था। अगला प्रश्न है, झारखंड आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन कब किया गया? तो ये किया गया 28 मई 2010 को किया गया है झारखंड आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन। अगला प्रश्न है, राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन होता है? तो ये मुख्यमंत्री जी होते हैं राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अध्यक्ष। अगला प्रश्न है, राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन किया जाता है, मतलब किसके द्वारा किया जाता है? तो ये राज्यपाल के द्वारा किया जाता है इनका गठन। अगला प्रश्न क्या है, राज्य आपदा रिस्पांस कोष में केंद्र एवं राज्य द्वारा धन विनिमय की हिस्सेदारी क्या है? मतलब केंद्र सरकार कितने पैसे देते हैं और राज्य सरकार कितना पैसा देता है इस कोष में, रिस्पांस कोष में। तो इसका हिस्सेदारी है, केंद्र देता है 75% और स्टेट देता है 25, मतलब 75:25 का रेशियो में पैसों का ये सम्मिलित किया जाता है। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न, जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का प्रमुख कौन होता है? तो ये होता है जिला समाहर्ता या फिर उपायुक्त, जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है वो होता है जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का प्रमुख होता है। अगला देखते हैं, झारखंड के किस जिले में राज्य स्तरीय इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर स्थापित किया जा रहा है? तो ये है रांची जिले में किया जा रहा है इसका स्थापना, राज्य स्तरीय इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर का। अब आगे देखते हैं, झारखंड के किस जिले में जिला स्तरीय इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर स्थापित किया जा रहा है? तो ये है धनबाद, देवघर और जमशेदपुर में किया जा रहा है जिला स्तरीय इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर की स्थापना, मतलब इन इन जिलों में बनाया जा रहा है। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य में किस वर्ष वित्तीय सहायता आपदा प्रबंधन विभाग गठित किया गया? तो ये 2012 में इसका गठन किया गया है। ये सभी हैं इंपॉर्टेंट प्रश्न। अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न, JSEC Jharkhand space application centre का कार्य क्या है? तो इसका कार्य है आपदा के संदर्भ में महत्वपूर्ण सूचना प्रदान करना, यह है इनका कार्य, जेसेक का कार्य। अब अगला देखते हैं, भूकंप संबंधी आपदा के लिए झारखंड के किस संस्थान में शैक्षणिक एवं तकनीकी प्रशिक्षण की व्यवस्था है? तो ये है बीआईटी मेसरा, जो कि रांची में है, वहां पर इसका प्रशिक्षण तकनीकी संस्थान है। अब आगे देखते हैं, राज्य ग्रामीण विकास संस्थान एस I R D स्थापित है, मतलब कहाँ स्थापित है? तो ये रांची में स्थापित है राज्य ग्रामीण विकास संस्थान। अगला प्रश्न है, झारखंड में खनन पर्यावरण केंद्र स्थापित है, तो ये धनबाद में स्थापित है झारखंड का खनन पर्यावरण केंद्र। अगला प्रश्न क्या है, ट्रेनिंग नीड एनालिसिस कार्यक्रम के तहत आपदा पायलट पायलट कार्यक्रम का संचालन किन जिलों में किया गया? तो ये किया गया रांची एवं धनबाद में किया गया है। ट्रेनिंग नीड एनालिसिस कार्यक्रम के तहत जो आपदा पायलट कार्यक्रम शुरुआत किया गया था। अब अगला प्रश्न है, झारखंड में कितने जिले भूकंप जोन फोर के अंतर्गत आते हैं? मतलब जोन फोर में आते हैं भूकंप के। तो ये है गोड्डा और साहेबगंज, ये दो जिले हैं जो कि जोन फोर में आते हैं। भूकंप का एक जोन होता है, मतलब किस एरिया में कितना भूकंप आता है उस कैटेगरी में ये डिवाइड किया जाता है। तो zone one, zone two, zone three इस तरह करके। तो जोन फोर में गोड्डा और साहेबगंज आते हैं। झारखंड के कितने जिले लाइटिंग आपदा से प्रभावित है? मतलब जो थंडर स्टॉर्म होता है, कड़क होता है, उस उससे प्रभावित है। तो ये है नौ जिले टोटल प्रभावित हैं लाइटनिंग से। अब अगला प्रश्न क्या है, लाइटिंग आपदा से निपटने के लिए विशेष ट्रेनिंग मॉड्यूल किस संस्थान द्वारा विकसित किया गया है? तो ये है स्काइपा के द्वारा विकसित किया गया है लाइटिंग आपदा से निपटने के लिए। अब आगे अगला प्रश्न क्या है, झारखंड का सर्वाधिक सूखाग्रस्त जिला कौन सा है? तो यह है पलामू जिला सबसे सूखाग्रसित जिला है। इसमें बहुत कम ही बारिश होता है और इस, इस पलामू जिले में बहुत ही ज़्यादा गर्मी पड़ती है। अब आगे देखते हैं, झारखंड का प्रसिद्ध कोयला खदान जो 1880 के दशक से आग लगी की समस्या से जूझ रहा है, मतलब 1880 से ही यहाँ पर आग लगा हुआ है और अभी तक लग, लगा ही है। तो ये झरिया कोयला खदान है, यहाँ पर अभी भी आग लगा हुआ ही है। ये पृथ्वी के अंदर जितने भी कोयले वगैरह वहाँ पर लग गया है, मतलब झरिया इलाके में, और वो अभी भी वहाँ से धुआं निकलते। अब आगे देखते हैं, जलवायु परिवर्तन पर झारखंड राज्य एक्शन प्लान की घोषणा किस वर्ष की गई? तो ये 2014 में की गई है इसकी घोषणा। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य का भूगर्भ जल भंडार क्या है? तो ये है 500 मिलियन क्यूबिक मीटर है, जो भूगर्भ भूगर्भ जल भंडार हमारे झारखंड में मतलब अंडर ग्राउंड वाटर कितना है तो ये है 500 मिलियन क्यूबिक मीटर है। अब आगे देखते हैं, झारखंड का कौन सा जिला सर्वाधिक ग्रीन हाउस गैस का उत्सर्जन करता है? तो ये गिरिडीह जिला है, जो कि सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस को उत्सर्जित करता है हमारे झारखंड में। अगला प्रश्न क्या है? झारखंड राज्य गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण का गठन किया गया तो ये किया गया है 30 सितंबर 2009 को किया गया है झारखंड राज्य गंगा नदी संरक्षण प्राधिकरण का गठन। जरेडा का गठन 2001 में किस उद्देश्य से किया गया? तो इसका उद्देश्य है गैर परंपरागत ऊर्जा उत्पादन को बढ़ावा देना। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की स्थापना कब की गई? तो ये 2001 में की गई है झारखंड राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की। अगला प्रश्न क्या है? झारखंड में सर्वाधिक ध्वनि प्रदूषण किस ज़िले में रिकॉर्ड किया गया है? तो ये धनबाद ज़िले में रिकॉर्ड किया गया है सबसे ज़्यादा ध्वनि प्रदूषण इसी ज़िले में होता है, धनबाद में होता है, नॉइज़ पॉल्यूशन जिसको बोला जाता है। अगला प्रश्न क्या है? झारखंड की मिट्टी में किस सूक्ष्म पोषक तत्व की सर्वाधिक अभाव है, मतलब लैक है, मतलब नहीं पाया जाता है? तो ये फास्फोरस हमारे झारखंड की मिट्टी में फास्फोरस की बहुत ज़्यादा कमी है। अगला प्रश्न क्या है? स्वर्णरेखा नदी के प्रदूषण का मुख्य कारण क्या है? तो यह है चावल मिल एवं मुरी एल्युमिनियम कारखाना जो है, इसका इसका मलबा जो जाता है ये सीधे स्वर्णरेखा नदी में डंप कर दिया जाता है और जिसके कारण ये नदी काफ़ी प्रदूषण प्रदूषित रहता है। अगला प्रश्न है, दामोदर नदी में पाए जाने वाला प्रमुख प्रदूषक क्या है? तो यह पोटेशियम है जो कि दामोदर नदी में पाया जाता है और ये एक प्रदूषक है, मतलब पॉल्यूटेंट है। अगला प्रश्न है, झारखंड में सर्वाधिक वायु प्रदूषक स्थान कौन सा है? तो यह झरिया है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा एयर पॉल्यूशन होता है झरिया में, क्योंकि यहाँ पर कोयले के खदान है। और यहाँ पर अभी पिछला क्वेश्चन में मैंने क्या डिस्कस किया था कि झरिया के खदानों में जो बहुत पहले से ही आग लगी हुई है वो अभी तक बुझी नहीं हुई है, जिसके कारण और भी वायु प्रदूषण फैलता है यहाँ पर। आगे देखते हैं, झारखंड में वायु प्रदूषण के कारण व्यक्ति के जीवन प्रत्याशा और में औसत कितने वर्ष की कमी हुई है? तो ये 4.4 वर्ष की कमी हुई है वायु प्रदूषण के कारण।
वन बंधु योजना के तहत किस प्रखंड का चयन पायलट प्रखंड के रूप में हुआ है? तो ये है लिट्टीपाड़ा, जो कि पाकुड़ में है। इस प्रखंड का चयन किया गया है पायलट प्रखंड के रूप में। वन बंधु योजना को यहाँ पर पहले शुरू किया जाएगा, उसके बाद देखा जाएगा कि क्या इसका इफेक्ट है, अगर अच्छा रहा तो बाकी और प्रखंड में लागू कर दिया जाएगा। अब आगे देखते हैं, जापान की कौन सी कंपनी कचरे से बिजली उत्पादन में सहयोग करेगी हमारे झारखंड को? तो ये हिटाची जो कंपनी है ये करेगी। झारखंड में कैंपा का गठन किस वर्ष किया गया? तो ये 2009 में कैंपा का गठन किया गया है। इसका फुल फॉर्म होता है कंपनसेशन एफर्मेशन या कुछ इसी तरह का होता है इसका फुल फॉर्म, जो कि पर्यावरण से संबंधित है ये। तो आगे देखते हैं, विश्व बैंक एवं राज्य सरकार की सहायता से किन जिलों में शहरी जलाच्छादन कार्यक्रम चलाया जा रहा है? तो ये रांची और धनबाद में चलाया जा रहा है। विश्व बैंक और राज्य सरकार दोनों मिल के ये काम कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, झारखंड सरकार ने इको टूरिज्म नीति की घोषणा किस वर्ष की है? तो ये 2015 में की है। इको टूरिज्म नीति की घोषणा की गई है झारखंड सरकार के द्वारा। झारखंड के हजारीबाग में विलुप्त गिद्धों की प्रजाति पाई जाती है, मतलब किस विलुप्त गिद्धों की प्रजाति पाई जाती है हमारे हजारीबाग में? तो ये जिप्स बेंगलेसिस, जिप्स इंडिकस, ये दोनों गिद्धों की प्रजाति झारखंड में पाई जाती है, जो कि विलुप्त माना जाता है इन दोनों को। अगला है, अफ्रीकी मूल का वृक्ष कल्पतरु की संख्या झारखंड में कितनी है? तो ये नौ है टोटल। अगला प्रश्न क्या है, झारखंड में सर्वाधिक जैव विविधता किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो ये पिठोरिया घाटी और नेतरहाट एवं सारंडा जंगलों में पाई जाती है सबसे ज्यादा, मतलब जैव विविधता, जीव जंतु, पेड़ पौधे, ये सभी। अगला प्रश्न है, झारखंड का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो ये है उन्नासी हजार सात सौ चौदह वर्ग किलोमीटर है झारखंड राज्य का कुल क्षेत्रफल। अगला प्रश्न है, झारखंड का अक्षांशीय विस्तार क्या है? तो ये है इक्कीस डिग्री अंठावन मिनट दस सेकेंड से लेके पच्चीस डिग्री अट्ठारह मिनट तक है अक्षांशीय विस्तार। और झारखंड का देशांतरीय विस्तार विस्तार क्या है? तो ये है तिरासी डिग्री अट्ठारह मिनट पचास सेकेंड से लेके सतासी डिग्री संतावन मिनट तक है देशांतरीय विस्तार। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? मतलब झारखंड जो है हमारा राज्य, ये भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत झारखंड में है? तो ये है 2.42 प्रतिशत है।
अब आगे का प्रश्न देखते हैं। झारखंड बिहार के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भूभाग पर स्थित है? तो यह छियालीस प्रतिशत भूभाग पर स्थित है, जो हमारा झारखंड राज्य है। क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का बृहत्तम एवं सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो यह है पश्चिमी सिंहभूम और रामगढ़ है, ये सभी दोनों। अगला है, झारखंड का एकमात्र जिला जिसकी सीमा तीन राज्यों छत्तीसगढ़, बिहार और उत्तर प्रदेश से मिलती है, तो यह गढ़वा जिला है, जो कि तीनों राज्यों से मिलती है। वो इस तरह सिचुएटेड है, मतलब इस इलाके में है गढ़वा। अब अगला प्रश्न है, बिहार राज्य से झारखंड के कितने जिलों की सीमा जुड़ी हुई है? तो ये दस जिलों की सीमा जुड़ी हुई है बिहार राज्य से हमारे झारखंड की। ये सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि ज्योग्राफी के हैं, तो याद कर लें क्योंकि ये एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाते हैं। अब आगे देखते हैं, पश्चिमी सिंहभूम जिले से किन राज्यों की सीमा जुड़ी हुई है? तो ये है उड़ीसा एवं पश्चिम बंगाल की सीमा पश्चिमी सिंहभूम जिले से टच करता है, मतलब इन लोग का बॉर्डर। अब आगे देखते हैं, राज्य में धारवाड़, कुड़ुपा, विंध्यन समूह की चट्टानों का निर्माण किस काल में हुआ? तो ये प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ है। धारवाड़ चट्टान, कुड़ुपा चट्टान और विंध्यन समूह के जितने भी चट्टान हैं ये प्री कैम्ब्रियन काल में निर्मित हुए हैं। अगला प्रश्न है, झारखंड में पाट प्रदेश का निर्माण किस काल में हुआ? तो यह सेनोजोइक काल में हुआ है पाट प्रदेश का निर्माण। झारखंड में पाया जाने वाला प्रमुख चट्टान समूह क्या है? तो यह है आर्कियन, जो कि नीस और ग्रेनाइट का मिश्रित है। ये सभी चट्टान हमारे झारखंड में पाए जाते हैं आर्कियन समूह के। अगला प्रश्न है, झारखंड में लौह अयस्क की श्रृंखला किन चट्टानों में पाई जाती है? तो ये धारवाड़ क्रम के चट्टानों में लौह अयस्क की श्रृंखला पाई जाती है, मतलब इसमें लौह अयस्क मिलते हैं। आगे देखते हैं, झारखंड में विंध्यन क्रम चट्टानों का विस्तार कहाँ पाया जाता है? तो ये गढ़वा जिला में पाया जाता है विंध्यन क्रम की चट्टानें। झारखंड में विशाल कोयला भंडार किस चट्टानी सतह में पाई जाती है? तो ये गोंडवाना चट्टान में पाया जाता है कोयला भंडार हमारे झारखंड में। राज्य में लेटराइट मिट्टी या बॉक्साइट अयस्क का निर्माण किन चट्टानों के अपक्षयन का परिणाम है? तो ये दक्खन लावा चट्टान का अपक्षयन का परिणाम है। अगला प्रश्न है, रांची का पठार उत्तम उदाहरण माना जाता है, मतलब किस चीज के लिए उत्तम उदाहरण माना जाता है? तो ये समप्राय प्राय मैदान के लिए एक उत्तम उदाहरण माना जाता है हमारा रांची का पठार।
क्वार्ट्जाइट एवं डोलोमाइटिक का किस क्रम के परतदार चट्टाने हैं? मतलब ये विंध्यन क्रम के एक परतदार चट्टान है, क्वार्ट्जाइट और डोलोमाइट। गोंडवाना क्रम की चट्टानें किस नदी के तलछटी कारण का निर्माण है, परिणाम है? तो ये दामोदर नदी का। अगला प्रश्न क्या है? झारखंड की सबसे ऊंची चोटी समेत शिखर की ऊंचाई कितनी है, जिसे हम लोग पारसनाथ भी बोलते हैं? इसकी ऊंचाई है तेरह सौ पैंसठ मीटर। अगर फीट में देखा जाए तो चार हजार चार सौ अठहत्तर फीट ये समेत शिखर, जिसे पारसनाथ की पहाड़ी भी बोला जाता है, इसकी ऊंचाई है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट VVI क्वेश्चन ये है, क्योंकि ये काफ़ी एग्जाम में पूछा गया है और आने वाले एग्जाम में भी पूछा जा सकता है। इसकी ऊंचाई ही पूछा जाता है, या तो मीटर में पूछा जाता है या फिर फीट में पूछा जाता है। अब आगे देखते हैं, झारखंड में पाट प्रदेश जो रांची से पलामू तक विस्तृत है क्या कहलाता है? तो ये पश्चिमी पठार कहलाता है, जो पाट प्रदेश झारखंड में है। जमीरा पाट एवं नेतरहाट पाट किस क्षेत्र के हिस्से हैं? तो ये पाट प्रदेश के हिस्से हैं, जमीरा पाट और नेतरहाट पाट। अगला प्रश्न है, रांची पठार और हजारीबाग पठार को, इसमें टाइमिंग का थोड़ा कमी किया गया है। रांची पठार और हजारीबाग पठार को अलग करने वाली नदी कौन सी है? तो ये दामोदर नदी है। अब अगला प्रश्न क्या है? रांची पठार क्षेत्र में हुंडरू, जोन्हा, दसम जैसे जलप्रपात स्थित होने के कारण क्या है? तो ये समपर्याय मैदान का धीमा बाल होना, ये है इसका प्रमुख कारण। और तसर रेशम तथा लाख के उत्पादन में झारखंड का स्थान कितना है? तो ये है पहला स्थान है तसर और लाख के उत्पादन में हमारे झारखंड फर्स्ट स्थान पर है। झारखंड में स्थित एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान क्या है? तो ये बेतला राष्ट्रीय उद्यान है, जो कि झारखंड में स्थित है। बेतला राष्ट्रीय उद्यान लातेहार किस चीज के लिए प्रसिद्ध है? तो ये बाघ रिजर्व के लिए प्रसिद्ध है। हालांकि यहाँ पर अब बाघों की संख्या शायद नहीं है, एक दो ही शायद हैं जो कि कभी-कभी देखने को मिलते हैं। अब आगे देखते हैं, बेतला राष्ट्रीय उद्यान में बाघ गणना का कार्य कब किया गया था? तो ये किया गया था 1932 में ही किया गया था। बेतला राष्ट्रीय उद्यान में बाघों को गिना गया था, काउंटिंग किया गया था। झारखंड में राष्ट्रीय स्तर का एकमात्र वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो ये पलामू अभ्यारण्य है, जो कि 1976 में इसको घोषित किया गया था। अब आगे देखते हैं, पूर्वी सिंहभूम का दलमा अभ्यारण्य किस चीज के लिए प्रसिद्ध है? तो ये हाथी के लिए प्रसिद्ध है, पूर्वी सिंहभूम का दलमा अभ्यारण्य। झारखंड का सबसे गर्म स्थान कौन सा है? तो ये जमशेदपुर है, सबसे गर्म स्थान।
झारखंड में मानसून के प्रवेश की तिथि कौन क्या मानी जाती है? तो ये 10 जून को झारखंड में मानसून प्रवेश कर जाती है, मतलब 10 जून से झारखंड में बारिश होना शुरू हो जाता है। अब आगे देखते हैं, झारखंड में सर्वाधिक ठंड एवं वर्षा का स्थान कौन सा है? तो ये नेतरहाट। नेतरहाट में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है और यहाँ पर ठंड भी सबसे ज़्यादा लगती है। झारखंड में औसत वार्षिक वर्षा दर क्या है? तो ये 140 सेंटीमीटर है औसत वार्षिक वर्षा दर। अब अगला प्रश्न देखते हैं, झारखंड को कितने जलवायु प्रदेश में विभक्त किया जाता है? तो ये सात जलवायु प्रदेश में झारखंड को विभक्त किया जाता है। झारखंड की वृष्टि छाया प्रदेश के नाम से जाना जाता है, तो ये है पलामू जाना जाता है। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान एनआईडीएम के अनुसार झारखंड कितने जलवायु प्रदेश में विभाजित है? तो ये तीन जलवायु प्रदेश में हमारा झारखंड विभाजित है। अगला प्रश्न क्या है, झारखंड में सर्वाधिक पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी है? तो ये लाल मिट्टी है, जो कि सबसे ज्यादा हमारे झारखंड में पाई जाती है। निर्माण प्रक्रिया की दृष्टि से झारखंड की मिट्टी है ये अपशिष्ट मिट्टी है। अगला प्रश्न क्या है, झारखंड में वर्षा जल से होने वाले मृदा अपरदन को क्या कहा जाता है? तो ये चादरी कहा जाता है। मतलब जो वर्षा के कारण जो मिट्टी कटाव हो जाता है, मृदा अपरदन हो जाता है, तो उसको चादरी कहा जाता है। गिरिडीह स्थित पारसनाथ पहाड़ी किस पठारी प्रदेश का हिस्सा है? तो ये है ब्रहा छोटा नागपुर का हिस्सा है गिरिडीह। गिरिडीह का जो पारसनाथ पहाड़ी है वो। रांची पठार का उत्तरी हिस्सा किस नाम से जाना जाता है? तो ये मोरवान प्रदेश के नाम से जाना जाता है। रांची पठार का जो उत्तर वाला हिस्सा है, नॉर्थ साइड वाला हिस्सा है उसको। अगला प्रश्न क्या है, छतरपुर मैदान तथा गढ़वा उच्च भूमि किस प्रादेशिक उच्चावच के हिस्से हैं? तो ये उत्तरी ब्रह्मा पठार के हिस्से हैं, छतरपुर का मैदान तथा गढ़वा उच्चावच भूमि। उत्तरी दामोदर एवं दक्षिणी दामोदर नदी घाटी का विभाजन करने वाली रेखा कौन सी है? तो यह है कंटूर रेखा कहलाती है, जो कि उत्तरी दामोदर और दक्षिणी दामोदर नदी घाटी को विभाजित करती है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है एग्जाम में। राजमहल पहाड़ी क्षेत्र में स्थित नुकीली पहाड़ियों को किस नाम से जाना जाता है? तो ये टोंगरी या फिर डोंगरी, ये दोनों नाम से जाना जाता है पहाड़ी क्षेत्रों को। अगला प्रश्न क्या है, चाईबासा मैदान के पश्चिमी क्षेत्र में किन वनों का विस्तार पाया जाता है? तो ये सरंडा वनों का विस्तार पाया जाता है चाईबासा मैदान के पश्चिमी क्षेत्र में। अगला प्रश्न है, ढालभूम, दलमा, सरंडा, पोरहट किस मैदानी उच्चावच क्षेत्र में स्थित है? तो यह चाईबासा मैदान के उच्चावच क्षेत्र में स्थित है ये दोनों, ये सभी।
झारखंड की नदियों की प्रकृति क्या है? तो ये है प्रायद्वीपीय नदी है ये। झारखंड का सबसे ऊँचा जलप्रपात कौन सा है? तो ये बूढ़ाघाट जलप्रपात है, जिसकी ऊंचाई है चार सौ छियासठ मीटर। अब आगे देखते हैं, फिट हुंडरू जलप्रपात किस नदी पर है? तो ये है स्वर्णरेखा नदी पर स्थित है फिट हुंडरू जलप्रपात। आई थिंक हुंडरू जलप्रपात होगा ये, फिट हुंडरू टाइपिंग गलत हो गया है, हुंडरू जलप्रपात यह है स्वर्णरेखा नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, राढ़ू नदी पर स्थित जोन्हा जलप्रपात की नवीनतम नाम क्या है? तो यह गौतम धारा जलप्रपात भी बोला जाता है जोन्हा जलप्रपात को। अगला प्रश्न है, दसम जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो ये कांची में स्थित है दसम जलप्रपात, दसम वाटरफॉल। घाघरा नदी पर स्थित हेपाद क्या है? तो ये गुमला है, जो कि घाघरा नदी पे स्थित है। अगला है, हिरनी जलप्रपात कहाँ स्थित है? यह है पश्चिमी सिंहभूम में हिरनी जलप्रपात स्थित है। ये क्वेश्चन ये हाल ही के एग्जाम में पूछा गया है, जो कि लैब असिस्टेंट का एग्जाम हुआ था और ग्यारह तारीख का, ग्यारह दिसंबर को जो लैब असिस्टेंट का एग्जाम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था एज it is की हिरनी जलप्रपात किस जिले में स्थित है हमारे झारखंड के। तो ये है पश्चिमी सिंहभूम में स्थित है हिरनी जलप्रपात। अगला प्रश्न है, बलचोरा सुखलदरी जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो ये गढ़वा में स्थित है बलचोरा जलप्रपात और सुखलदरी जलप्रपात। मोतीझरा जलप्रपात किस नदी तट पर स्थित है? तो ये अजय नदी तट पर स्थित है मोतीझरा जलप्रपात नदी। दोस्तों वो जो हिरनी जलप्रपात वाला जो मैंने बोला हूँ उसमें ये मैंने जितने भी एग्जाम हुए थे झारखंड लैब असिस्टेंट का, उन सभी का मैंने एनालिसिस किया है। तो वीडियो आप देख लें जाके, हमारे चैनल के प्रोफाइल में आपको मिल जाएगी क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए थे लैब असिस्टेंट में। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, हजारीबाग स्थित जलप्रपात का अधिकतम तापमान क्या है? तो ये है अट्ठासी डिग्री सेल्सियस है, या तो फिर इसको फ़ारेनहाइट में अगर कन्वर्ट करते हैं तो 190 डिग्री फ़ारेनहाइट है। मतलब ये सबसे ज़्यादा गर्म जल प्रपात है हमारे झारखंड का। ततलोय तथा रानी बहल गर्म कुंड कहाँ पर स्थित है? तो ये दुमका में स्थित है ततलोय और रानी बहल गर्म कुंड, मतलब जमीन के नीचे से गर्म पानी निकलते रहता है, कुछ इसका होगा लावा वगैरह इसके आसपास होगा, उसके कारण ये पानी हीट होते रहता है और ये आउट होते रहता है। अब आगे देखते हैं, हजारीबाग स्थित टाइगर गर्म कुंड किस नदी पर स्थित है? तो ये है बराकर नदी पर स्थित है, जो टाइगर गरम कुंड है। और ये टाइगर गरम कुंड कहाँ पर है? हजारीबाग में। ये सभी जगह याद कर लें और ये कुंड याद कर लें, ये सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे डायरेक्ट क्वेश्चन वन लाइनर के तौर पे पूछा जाता है परीक्षाओं में। अब आगे देखते हैं, झारखंड के जलवायु को प्रभावित करने वाली प्रमुख तत्व कौन सी है? तो ये ऊंचाई, अक्षांश, समुद्र तल से दूरी, ये सभी चीजें हैं जो कि हमारे झारखंड की जलवायु को प्रभावित करती हैं। अगला प्रश्न है, गर्मी के महीने में काल बैसाखी का प्रभाव से होने वाले तड़ित झंझायुक्त वर्षा को क्या कहा जाता है? तो ये नॉर्वेस्टर कहा जाता है, जो गर्मी के महीने में होता है। अगला प्रश्न है, कुल भारतीय वनों का कितना प्रतिशत हमारे झारखंड में स्थित है? तो यह है 3.4 प्रतिशत है, जो कि कुल भारतीय जितने भी हमारे भारत में जंगल हैं उनमें से हमारे झारखंड का जंगल 3.4 प्रतिशत है। झारखंड के कितने प्रतिशत क्षेत्र पर वन आच्छादन है? तो ये है 29.62 प्रतिशत में है वन आच्छादन। झारखंड का सर्वाधिक या न्यूनतम क्रमशः वन आच्छादित जिले कौन कौन से है? तो ये है सबसे ज़्यादा वन आच्छादित जिला है पश्चिमी सिंहभूम और सबसे कम मतलब न्यूनतम है जामताड़ा, ये दोनों जिले हैं। अगला प्रश्न है, झारखंड में प्रतिशत के दृष्टिकोण से सर्वाधिक वन पाए जाते हैं? तो ये लातेहार में पाए जाते हैं सबसे ज़्यादा वन, जो कि प्रतिशत परसेंटेज के नज़र से देखें तो। झारखंड में प्रतिशत के दृष्टिकोण से न्यूनतम वन कहाँ पाए जाते हैं? तो ये जामताड़ा में पाए जाते हैं सबसे कम प्रतिशत की दृष्टि से। झारखंड के किस जिले में सर्वाधिक सुरक्षित वनों का विस्तार है? तो ये है हजारीबाग जिले में जो वन है वो काफ़ी सुरक्षित है। अब आगे देखते हैं, पारिस्थितिकीय संतुलन के लिए कितना प्रतिशत भूभाग पर वन का विस्तार होना चाहिए? तो ये है तैंतीस प्रतिशत भूभाग पर वन का विस्तार होना चाहिए, तभी इन्वायरमेंटल जो संतुलन वो बना रहेगा, मतलब पॉल्यूशन वगैरह अंडर कंट्रोल रहेगा ये सभी के कारण, और जो जलवायु है वर्षा वगैरह ये सभी अंडर कंट्रोल में रहेगा, मतलब टाइम टाइम में ये सभी होंगे। नहीं तो अगर इससे कम अगर हुआ तो फिर उसमें वर्षा कब होगी ये पता नहीं रहेगा, ज़्यादा गर्मी लगेगी, सुखाड़ हो सकता है, ये सभी होते हैं पर्यावरण के नुकसान। अब आगे देखते हैं, झारखंड के किस जिले में सर्वाधिक अवर्गीकृत वन का विस्तार है? तो यह है साहेबगंज जिले में अवर्गीकृत वन का विस्तार सबसे ज़्यादा है।
अगला प्रश्न है, झारखंड के कितना प्रतिशत भूभाग पर अति सघन वन क्षेत्र पाया जाता है? तो ये 3.27 प्रतिशत पर पाया जाता है। पर्णपाती वनों का राजा किस वृक्ष को कहते हैं? तो यह साल वृक्ष को कहा जाता है पर्णपाती वनों का राजा। और यही साल वृक्ष जो है हमारे झारखंड राज्य का राजकीय वृक्ष है। आगे देखते हैं, राज्य के कितने प्रतिशत भूभाग पर उष्णकटिबंधीय अर्ध पर्णपाती वन पाए जाते हैं? तो ये 2.66 प्रतिशत भाग पर ये उष्णकटिबंधीय अर्ध पर्णपाती वन पाए जाते हैं हमारे झारखंड में। झारखंड का राज्य के वृक्ष क्या है? तो ये साल है। ये मैंने अभी पिछले ही इस क्वेश्चन में बता दिया था कि झारखंड राज्य का राजकीय वृक्ष क्या है, तो ये साल है। आगे देखते हैं, साल वृक्ष को स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है? तो ये सरई कहा जाता है या फिर इसको सखुआ कहा जाता है साल वृक्ष को। ये काफी कंफ्यूजन में जो लोग होंगे वो जान ले, जो वृक्ष को हम लोग सखुआ कहते हैं या सरई कहते हैं उसी को हम लोग साल मतलब बोला जाता है हिंदी में। अब आगे देखते हैं, झारखंड के दो प्रमुख वृक्ष जिनका उपयोग फर्नीचर के लिए होता है, तो ये है शीशम और सागवान। ये दोनों वृक्ष हैं जो कि जिसका फर्नीचर, टेबल, कुर्सी या फिर पलंग वगैरह, इस सभी जितने भी दरवाजा, खिड़की, ये सभी बनाने के लिए काफी उपयुक्त माने जाते हैं इन सब शीशम और सागवान की लकड़ियों को। इस वृक्ष का प्रयोग पेटी निर्माण में किया जाता है, तो ये सेमल वृक्ष का प्रयोग जो पेटी का निर्माण किया जाता है, बॉक्स का निर्माण किया जाता है, उसके लिए किया जाता है। कागज उद्योग में उपयोग होने वाला वन उत्पाद क्या है? तो ये है बांस है। मतलब बांस का उपयोग काफी ज्यादा किया जाता है कागज बनाने के लिए, जिससे क्या होता है, बुक बनाए जाते हैं, पेपर बनाए जाते हैं, कॉपी बनाए जाते हैं, तो ये बांस से ही बनता है। अब अगला प्रश्न क्या है, झारखंड के लाख के उत्पादन में किस कीड़े का प्रयोग किया जाता है? मतलब जो लाख का उत्पादन किया जाता है हमारे झारखंड में, उसमें कौन सा कीड़ा का यूज किया जाता है? तो ये है लखबग नामक कीड़ा है जिसको हम लोग प्रयोग में लाते हैं लाख में। और लाख क्या है, हमारे झारखंड में सबसे ज्यादा लाख का उत्पादन किया जाता है। और इस लाख से ही क्या बनता है, चूड़ी बनता है, बैंगल बनता है, जिसे हम बैंगल कहते हैं। अब आगे देखते हैं, झारखंड में लाख उत्पादन के लिए किस वृक्ष का उपयोग किया जाता है? तो ये कुसुम वृक्ष का उपयोग किया जाता है, बेर वृक्ष का उपयोग किया जाता है और पलाश वृक्ष का उपयोग किया जाता है। इन तीनों वृक्षों में लाख लगे होते हैं और उनसे निकाला जाता है।
झारखंड में उत्पादित होने वाला सर्वाधिक लाख की प्रजाति कौन सी है? तो ये है वैशाखी लाख है, जो कि सबसे ज्यादा इसी का उत्पादन होता है हमारे झारखंड में। बीड़ी निर्माण में किस वन उत्पाद का उपयोग होता है? तो यह केंदु पत्ता जो होता है उसका उपयोग किया जाता है बीड़ी को बनाने के लिए। जो लोग बीड़ी पीते हैं वो अपने देख लें, उनको पता होगा काफी अच्छे से। अगला प्रश्न क्या है? तसर रेशम का उत्पादन किन वृक्षों पर किया जाता है? अर्जुन, आसन, सहतूत वृक्ष पर किया जाता है। तसर रेशम, जो रेशम के कीट होते हैं वो सभी इन वृक्षों में ही लगते हैं। अर्जुन वृक्ष, आसन वृक्ष और सहतूत के वृक्ष में तो सबसे ज्यादा रेशम के कीट उगाए जाते हैं। झारखंड की सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन सी है? तो ये है दामोदर नदी है, जो कि सबसे ज्यादा पोल्यूटेड रिवर इसको माना जाता है। दामोदर का उद्गम स्थल कहाँ पर है? तो ये है टोरी छोटा नागपुर में से दामोदर नदी निकलता है हमारे झारखंड। अगला है गुमरो और एरो किसकी सहायक नदी है? तो यह ब्राह्मणी की सहायक नदी है, मतलब ट्रिब्यूटरी है गुमरो और एरो। झारखंड की सबसे बड़ी एवं लंबी नदी कौन सी है? तो यह है दामोदर नदी है, झारखंड की सबसे बड़ी और लंबी नदी। झारखंड की एकमात्र नदी जो स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है तो ये स्वर्णरेखा नदी है, जो सीधे जाके बंगाल की खाड़ी में गिरती है, बंगाल बे ऑफ बंगाल में गिरती है। मतलब इधर अरेबियन सागर, ये इंडिया का मैप है, इसको क्या बोलते हैं? अरेबियन सागर बोलते हैं, बे ऑफ अरेबिया अरेबियन बोलते हैं, और इधर बे ऑफ बंगाल इसको बोला जाता है, जिसे बंगाल की खाड़ी बोलते हैं। तो यहीं पर गिरता है स्वर्णरेखा नदी, जो कि हमारे झारखंड से निकलती है और जाके बे ऑफ बंगाल में गिरती है। अगला प्रश्न देखते हैं, स्वर्णरेखा नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? तो यह है नगड़ी, जो कि रांची से ये नदी निकलती है, स्वर्णरेखा नदी। अगला प्रश्न है, झारखंड और उड़ीसा के बीच सीमा निर्धारण में सहायक नदी कौन सी है? तो ये है खरकई नदी जो है वो झारखंड और उड़ीसा के बीच में स्थित है, मतलब झारखंड ये है और ये उड़ीसा है, तो इस खरकई नदी इसी के बीच से सीमा का निर्धारण करती है। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सब पूछा जा सकता है कि कौन सी नदी है जो कि झारखंड और उड़ीसा की सीमा का निर्धारण करती है, तो ये क्या है? खरकई नदी।
दक्षिणी कोयल नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? तो ये नगड़ी रांची, ये भी नगड़ी से ही निकलती है, सोनरेखा और दक्षिण कोयल दोनों नदियां। झारखंड के किन नदियों का मुहाना हुगली से संबंधित है? तो ये दामोदर, मयूराक्षी और ब्राह्मणी नदी है, जो कि जाके हुगली नदी में जाके मिल जाते हैं ये तीनों नदियां। अगला प्रश्न क्या है? झारखंड से निकलने वाली प्रमुख नदियां जो अपना विलय गंगा में करती है, तो ये है सोन, पुनपुन और सकरी नदी है। ये तीनों नदियां कहाँ पर जाके मिल जाती है? ये गंगा नदी पे जाके मिल जाती है। ये काफी इंपॉर्टेंट ये, ये सभी क्वेश्चन है कि ये पूछा जा सकता है कि दामोदर, मयूराक्षी और ब्राह्मणी नदी किस नदी में जाके मिल जाती है। तो ये याद कर लें, अच्छे से देख लें, एक बार दो बार वीडियो देख लें या तो फिर नोट डाउन कर लें और उसे दो तीन बार पढ़ें, आपको खुद याद हो जाएगा। अब आगे देखते हैं, झारखंड के किस नदी को बंगाल का शोक कहते हैं? तो ये दामोदर नदी को कहा जाता है बंगाल का शोक। बंगाल का शोक इसलिए कहा जाता है क्योंकि जब भी बारिश का मौसम आता है तो इसमें काफी जलधाराएं बहने लगती है और जाके बंगाल, बंगाल में क्या करती है, फ्लडिंग, मतलब <clears throat> पानी जिसको बोल सकते हैं पूरा भर जाता है बंगाल में। इसी के कारण इसको बोला जाता है बंगाल का शोक बोला जाता है। अगला प्रश्न है, झारखंड के साहेबगंज में किस नदी पर टर्मिनल बनाया गया है? तो ये गंगा नदी पर बनाया गया है, एक टर्मिनल बनाया गया है। झारखंड के अधिकांश नदियां द्वारा नतिलंब जलप्रपातियों विसर्प निर्माण का कारण है, तो ये है नदियों द्वारा ढाल का अनुसरण करना, इसके कारण ये सभी चीजें दिखाई देती है। झारखंड में कुल कितने नदी बेसिन स्थित हैं? तो ये आठ नदी बेसिन स्थित हैं हमारे झारखंड में। नदी बेसिन कहने का मतलब कि इधर से भी नदी बह रही है, इधर से भी नदी बह रही है, तो इस इलाके को हम लोग बोलेंगे नदी बेसिन, समझे। अब आगे देखते हैं, झारखंड की किस नदी को हिरण्या वाहक कहा जाता है? तो ये सोन नदी को बोला जाता है हिरण्या वाहक। दुर्धा और भोरहर किसकी सहायक नदी है? तो ये पुनपुन नदी की सहायक नदी है दुर्धा और भोरहर, मतलब ट्रिब्यूटरी जिसको बोला जाता है। <clears throat> ट्रिब्यूटरी कहने का मतलब कि अगर कोई मेन नदी इस तरह जाके बह रही है तो उसमें कोई और भी नदी जाके आके यहाँ पर मिल गई या फिर यहाँ पर मिल गई, तो इन दोनों नदियों को बोलेंगे सहायक नदी, तो जिसे इंग्लिश में हम लोग ट्रिब्यूटरी बोला जाता है, ट्रिब्यूटरी।
अगला प्रश्न है, झारखंड की कौन सी नदी मार्ग बदलने के लिए प्रसिद्ध है? तो ये सकरी नदी है जो कि मार्ग बदलती रहती है। जब कभी इधर से बहेगी, अगर ज़्यादा पानी आ गया तो फिर इधर से इधर मुड़ जाएगी, फिर इधर चली जाएगी, तो ये है सकरी नदी। झारखंड से निकलने वाली प्रसिद्ध नदी जो श्राद्ध और पिंडदान के लिए प्रसिद्ध है, तो ये फल्गु नदी है जो श्राद्ध और पिंडदान के लिए प्रसिद्ध है। औरंगा और अमानत किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये उत्तरी कोयल की सहायक नदी है औरंगा और अमानत नदी। <clears throat> ये ये नदियां हैं उत्तरी कोयल की सहायक नदी। बूढ़ा घाघ जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो ये है उत्तरी कोयल नदी पर स्थित है बूढ़ा घाघ जलप्रपात। पत्थरों और जयंती किसकी सहायक नदियां हैं? तो ये है अजय की सहायक नदी है पत्थरों और जयंती। मयूराक्षी नदी का उद्गम स्थल कहाँ पर है? तो यह है त्रिकूट पहाड़ी जो कि देवघर में स्थित है, यहाँ से मयूराक्षी नदी निकलती है। तो दोस्तों ये था झारखंड के भूगोल से रिलेटेड इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जिसको हम बोल सकते हैं, वो सभी क्वेश्चन को मैंने इस वीडियो में डिस्कस कर दिया है। जो लोग बाकी के वीडियोस नहीं देखे हैं वो जाके देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। Thank you for watching this video. Video को लाइक शेयर ज़रूर करें, अपने दोस्तों को ज़रूर बताएं, और जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं इस चैनल को Indian_GS को, वो सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलती रहे इस चैनल के थ्रू। Thank you दोस्तों।